नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ में नदी परियोजनाएं तथा यहाँ पर वन संसाधन। इससे पहले भी हमने भूगोल का जब वीडियो का पूरा एक सीरीज, एक श्रेणी क्या किया था, स्टार्ट किया था, प्रारंभ किया था, श्री गणेश किया था, उसमें हमने देखा था कि जो नदी में कौन-कौन से जलप्रपात बनते हैं तथा इन नदियों का उद्गम कहाँ से हुआ था। मतलब एक लाइन में आपको बोल सकता हूँ, पूरे अपवाह प्रणाली के ऊपर और यहाँ के जलप्रपात के ऊपर हमने क्या कर लिया था, चर्चा कर लिया था। उसमें हमने देखा था कि अगर कोई नदी है तो उसका उद्गम कहाँ से हुआ था तथा उस नदी के किनारे कौन-कौन से शहर स्थित थे। उसके बाद हमने देखा था कि अगर कोई नदी है तो उसका जलप्रपात कहाँ बनता है, किस नदी पर बनता है तथा यह किस जिले से संबंधित है। अगर आज आप देखोगे कि छत्तीसगढ़ में नदी परियोजनाएं एवं वन संसाधन, ये ऐसा टॉपिक है जहां से आपको छत्तीसगढ़ पीएससी या छत्तीसगढ़ Vyapam अगर कोई सा भी एग्जाम देता है, अगर भूगोल वाले सेक्शन से अगर आपके पास 10 क्वेश्चन आएगा या 5 क्वेश्चन आएगा, उसमें एक क्वेश्चन ये दोनों टॉपिक में से एक टॉपिक से आएगा ही। तो हम देखेंगे कि जो जो नदी परियोजनाएं हैं कौन कौन सी नदी पर है तथा कौन सबसे क्या बोलते हैं वृहद परियोजना है, कौन मध्यम परियोजना है, इन सब के ऊपर एक चर्चा होगा। तथा हम साथ में एक चीज और देखेंगे कि अगर कोई भी परियोजना है तो वो परियोजना किस जिले से संबंधित है। ये सभी प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं भाई, क्लियर। तो चलिए बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का। क्लियर जी। पहला प्रश्न हम लेते हैं। पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, सुनते। पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, निम्न में से किस नदी पर मिनी माता परियोजना स्थित है। बात कर रहा है वो मिनी माता परियोजना का। तो सबसे पहले हम लोग इसका आंसर ले लेते हैं, यह है हमारे लिए हसदेव नदी पर। अब चलते हैं इसके ऊपर और कौन-कौन से प्रश्न बनते हैं। अगर आप प्रश्न नंबर 1 देख रहे हो तो यहाँ से कम से कम आपको 15 से 20 क्वेश्चन बनते हैं। अब वो कैसे बनते हैं मैं आपको बता रहा हूँ, उसके लिए थोड़ा धैर्य का, थोड़े धीरज का, थोड़े पेशेंस का आपको परिचय देना पड़ेगा। क्लियर जी। तो चलिए चलते हैं। देखिए सबसे पहले आपको याद रखना है हसदेव नदी। ये जो हसदेव नदी है इसी को हम लोग हसदेव नदी भी बोलते हैं। इसका उद्गम कहाँ से होता है? लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कैमूर पर्वत श्रृंखला, कैमूर, कैमूर पर्वत श्रृंखला ये कहाँ पे है आपके लिए? सोनहट तहसील पे। जिला कौन सा है आपके लिए? कोरिया। तो सोनहट तहसील कोरिया जिला में है। आपको ये पूछता है भाई, इसलिए आपको बता रहा हूँ। क्लियर जी। दूसरा आपको पूछना, आपको पूछता है हसदो, ये अगर बनता है कौन सा मिनी माता परियोजना, तो इस परियोजना का दूसरा नाम क्या है? इसको बोलते हैं भाई हसदो बांगो।
आपको क्या बोल रहा हूं मैं, हसदो बांगो। ज्यादा मोटा हो गया क्या जी पेन? अच्छा, अपन थोड़ा पतला कर लेते हैं, थिन कर। तो आपको याद रखना है हसदो बांगो, ये आपके लिए बांगो करके एक ग्राम है भाई। इसी बांगो ग्राम में हसदेव नदी में क्या है, एक परियोजना निर्मित है, उसी को बोल रहे हैं क्या हम लोग, हसदो बांगो। इसी हसदेव बांगो को बोलते हैं क्या, मिनी माता परियोजना। तो आपको याद रखना है मिनी माता परियोजना इसी हसदेव बांगो को बोला जाता है। ये है भाई प्रदेश की, प्रदेश का सबसे, सॉरी, प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है। अगर बांध होता है तो उसमें अगर आप देखोगे हाइट के अकॉर्डिंग, आप ऊंचाई के अनुसार, तो राज्य का सबसे ऊंचा बांध है, लगभग बोल रहा हूं भाई कितना, 87 मीटर माना जाता है। पहला प्रश्न आपके लिए हुआ कि इसका उद्गम कहाँ से होता है, कैमूर पर्वत श्रृंखला से। जिला आपको पूछा है कोरिया जिला से, आपको <coughs> बताना है किस ग्राम पे है, तो बांगो ग्राम पे। नदी का नाम है हसदेव, या इसी को बोलते हैं हसदेव, तो इसी को बोला जाता है क्या, हसदो बांगो परियोजना। इसी हसदो बांगो परियोजना को बोला जाता है क्या, मिनी माता परियोजना। और ये जो मिनी माता परियोजना या हसदेव बांगो परियोजना, ये है प्रदेश का सबसे ऊंचा क्या बांध या परियोजना। तो आपको याद रखना है ये 87 मीटर। कहाँ बनता है, तो ये जिला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कोरबा जिला पे है भाई ये। अब यहां से 5-6 प्रश्न और बनेगा। आपको पूछेगा राज्य का पहला बहुउद्देशीय परियोजना कौन सा है, तो यही परियोजना है भाई। ये प्रश्न भी आपको पेपर में पूछा हुआ है कि राज्य का पहला बहुउद्देशीय परियोजना क्या होता है। और बहुउद्देशीय परियोजना क्या होता है, यही जाएंगे बहु धर के जाएंगे यही शादी करेंगे, ऐसा नहीं बोल रहा है। बहुपरिद्देशीय योजना या बहुउद्देशीय परियोजना उसको बोलते हैं, मल्टीपर्पज बोलते हैं जी इंग्लिश में। कई वर्ड आपको उसमें क्या होता है क्लियर हो जाता है। मल्टीपर्पज या बहुउद्देशीय, जिसका केवल एक उद्देश्य नहीं। अगर क्या है हसदेव नदी है, इसके पानी को हम रोक रहे हैं, तो इसका प्रयोग आप विभिन्न तरीकों से कर सकते हो। सबसे पहला तो ये है कि आप इसको कृषि के लिए प्रयोग कर सकते हो, दूसरा आप इसको इंडस्ट्री के लिए यूज रख सकते हो, तीसरा होता है आपके लिए वाटर रिजर्वायर, आप बहुत बड़े जल संग्राहक के रूप में इसका प्रयोग कर सकते हो। तो इसका केवल एक उद्देश्य नहीं है। तो आपको ये पूछा जाता है राज्य का पहला आपके लिए बहुउद्देशीय परियोजना कौन है, आपको बताना है क्या, हसदेव बांगो। दूसरा आपको प्रश्न इसी में पूछेगा कि राज्य का पहला जल विद्युत <coughs> जल विद्युत का उत्पादन जल विद्युत का मतलब बोल रहा है हाइड्रो इलेक्ट्रिक जनरेशन। अगर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का जनरेशन हो रहा है तो छत्तीसगढ़ में कहाँ पहली बार हुआ जल विद्युत भाई, जल से विद्युत का जनरेशन या फिर किससे, वाटर से इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन पूछ रहा है, तो ये भी कहाँ पे, हसदेव बांगो पे ही हुआ था। तो आपको याद रखना है। अगर पूछेगा राज्य का सबसे बड़ा जल विद्युत उत्पादन क्षमता के अनुसार सबसे बड़ा बोल सकते हो या सबसे अधिक क्षमता बोल सकते हो, दोनों एक ही चीज है जी। तो इसका भी क्या है आपके लिए, हसदेव बांगो 40 मेगावाट के तीन यूनिट लगे हैं, लगभग 120 मेगावाट आपके लिए क्या हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन या जल विद्युत का उत्पादन होता है आपके लिए कहाँ से, हसदेव बांगो से। आपको याद रखनी है, याद रखना है हमारे लिए कौन सा, मिनी माता। अब ये मिनी माता से आपको प्रश्न पूछता है दो ठो। सबसे पहले याद रखना है भाई मिनी माता। मिनी माता हमारे लिए क्या थी, छत्तीसगढ़ की पहली महिला सांसद, ठीक है जी। दूसरा आपको याद रखना है इसी में मिनी माता में कि ये जो हमारे छत्तीसगढ़ विधानसभा है भाई, छत्तीसगढ़ का जो विधानसभा है उसका नामकरण भी किसके, मिनी माता के नाम पे किया गया है। तो हमारे छत्तीसगढ़ जो राज्य विधानसभा है उसका नाम क्या है, मिनी माता। क्लियर जी, ये आपके लिए कहाँ पड़ता है, रायपुर में। क्लियर जी, आपको दो प्रश्न यहाँ से बन गए, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा, सातवां। क्लियर जी। और वो जिला पूछता है आठ क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन आपको केवल कहाँ से मिला, हसदेव से। चलते हैं केलो के लिए। ये जो केलो है आपको केलो याद रखना है, केलो आपके लिए कहाँ से, रायगढ़ से संबंधित है, रायगढ़ जिले से संबंधित है भाई। दूसरा आपको पूछता है नदी का नाम, तो क्या है, केलो नदी है और केलो परियोजना है। ये केलो परियोजना को <coughs> दूसरा और क्या नाम लेते हैं, तो आपको याद रखना है क्या, दिलीप सिंह जूदेव। तो आपको ये पूछा जाता है दिलीप सिंह जो विशेष परियोजना है, दिलीप सिंह जूदेव विशेष परियोजना है छत्तीसगढ़ के किस नदी पे संचालित होता है, तो या फिर स्थापित है, आपको बताना है केलो नदी। आपको जिला पूछता है तब बताना है कौन सा, रायगढ़। और चाहे बात करो आप केलो नदी का, चाहे बात करो आप हसदेव नदी का, यहाँ मैं अलग से लिख देता हूं हसदेव आपके लिए केलो, ये दोनों नदी किसकी सहायक नदी है भाई आपके लिए? तो आपको याद रखना हसदेव किसकी सहायक नदी है? महानदी की। आपको याद रखना केलो, केलो किसकी सहायक नदी है? महानदी की। क्लियर जी। चलते हैं <coughs> मनियारी। ये जो मनियारी नदी है ये आपके लिए इसका उद्गम कहाँ से होता है? सिहावल सागर। सिहावल सागर आपके लिए एक क्या है? मुंगेली। तो मुंगेली जिला में, मुंगेली जिला, और इसी में एक तहसील है कौन सा? लोरमी। लोरमी तहसील मुंगेली जिला से इसका क्या होता है? तहसील से इसका उद्गम होता है भाई, ठीक है। इसमें एक परियोजना चल रही है, इस परियोजना का नाम पूछता है, परियोजना का नाम है खुड़िया रानी। खुड़िया रानी क्या है आपके लिए एक परियोजना है, इसी को बोला जाता है राजीव गांधी परियोजना। आपको ये प्रश्न भी पूछता है जी, राजीव गांधी जो आपके लिए नदी परियोजना है छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है? जिला है आपके लिए कौन सा? मुंगेली। नदी का नाम पूछेगा तो क्या बताएंगे? मनियारी। अब ये मनियारी किसकी सहायक नदी है? मनियारी जो है आपके लिए किसका जी? <clears throat> शिवनाथ, शिवनाथ की सहायक नदी है। तो आप मेरे को ये बताओ ये दोनों का संगम किस जगह पर होता है? आपको संगम बताना है मेरे कमेंट करके, ठीक है जी। आपको मैं पूछ रहा हूं किसका? मनियारी एवं शिवनाथ, मनियारी एवं शिवनाथ का संगम स्थल कौन सा है? कल के पिछला जो मेरा वीडियो बनाया था तो पिछले वीडियो में मैंने संगम स्थल बताया था, तो आपको संगम स्थल बताना है किस जिले में पड़ता है ये भी बताना है। क्लियर जी। तो आपको दोनों चीज बताना है, साथ में बताना है कि अगर ये स्थल है तो यहाँ कौन कौन से आपके लिए मंदिर पड़ते हैं, तो आपको मंदिर बताना है। दूसरा आपको मैं पूछ रहा हूँ देवरानी जेठानी मंदिर, ये छत्तीसगढ़ का कितने क्रम का मंदिर है ये बताना है आपको, और क्रम बताना है इसका, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। दूसरा आपको इसी में एक चीज और बताना है कि यह किस जिले से संबंधित है। ये प्रश्न भी बताया हूं मैं, पिछले रिसेंट वीडियो में ही बताया हूं। आपको बताना है कौन सा राजवंश ये देरानी जेठानी के मंदिर को निर्मित करवाया था। ये आपको बताया हूं मैं जब छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास पढ़ा रहा था तब। तो आपको चीजों को देखते देखते चलना है और आपको खुद में बताना है भाई कि कौन सा क्या क्या चीज है करके। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला <clears throat> प्रश्न देखते हैं। अगला बोल रहा है अरपा। ये जो आपका अरपा नदी है ये आपके लिए कहाँ? पेंड्रा।
पेंड्रा से इसका उद्गम होता है। ये पेंड्रा भी कहाँ पड़ता है? गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला में। <coughs> पहले ये दूर सॉरी बिलासपुर जिला में पड़ता था, अब बिलासपुर से अलग होकर राज्य का 28वां आपके लिए क्या बना है, जिला बना है। कौन सा? गौरेला पेंड्रा मरवाही। उसी जिला के पेंड्रा तहसील से क्या होता है, इसका उद्गम होता है। और ये भी किसकी सहायक नदी है आपके लिए? शिवनाथ की। <clears throat> तो आप जब जाओगे बिलासपुर में डॉक्टर सीवी रमन क्या है आपके लिए यूनिवर्सिटी है, तो आपको सीवी रमन जो यूनिवर्सिटी है मतलब आपके लिए क्या बोल रहा हूं मैं, कोटा। अच्छा, कोटा में एक कोटा आपके लिए एक एमएलए सीट है। आप मेरे कमेंट करके बताएंगे कि जो कोटा एमएलए सीट है, विधायक सीट है, वो कहाँ से या फिर वहाँ की विधायक कौन है, तो आपको बताना है कोटा एमएलए सीट। वही जो कोटा है वहां पे आपके लिए क्या एक ठोक परियोजना है, तो आपको उस परियोजना को बता देता हूं मैं, तो आपको याद रखना है अरपा परियोजना, सॉरी अरपा नदी। अरपा नदी पे है आपके लिए भैंसाझर परियोजना। तो ये पूछता है आपको भैंसाझर परियोजना किस नदी पर है, दूसरा आपको यह किस जिले से संबंधित है, तो आपको बताना है क्या, बिलासपुर। तो बिलासपुर जिला, ठीक है जी। और अरपा किसकी सहायक नदी है? शिवनाथ की सहायक नदी है। आपको प्रश्न ये सब पूछा जाता है भाई, क्लियर। आपको मैं एक प्रश्न और पूछ रहा हूं, ये जो अरपा नदी के किनारे <clears throat> स्थित शहर का नाम बताइए मेरे को, कौन शहर बसा है अरपा नदी के किनारे, ठीक है जी। आप जानते हो, आप घूमे हो, आप देखे हो, जब भी आप रतनपुर जाओगे तो अरपा को क्रॉस करके जाते हो क्या, तो अरपा जब जाओगे तो वही जो अरपा नदी है इसी के किनारे का शहर है। जैसे हमारे लिए खारून नदी है, तो खारून नदी के किनारे एक शहर बसा है जिसे हम क्या बोलते हैं, रायपुर। वैसे आप एक नदी देखोगे शिवनाथ, शिवनाथ के जो शिवनाथ नदी है उसके किनारे दो शहर बसा है, एक तो आपके लिए राजनांदगांव पड़ता है जिला राजनांदगांव में, और दूसरा आपके लिए एक शहर पड़ता है दुर्ग, दुर्ग जिले में। तो वैसे मैं आपको पूछ रहा हूं कि जो आपके लिए अरपा नदी है इसके किनारे कौन सा शहर स्थित है, आप मेरे कमेंट करके बताइए। क्लियर जी। आगे बढ़े, क्या पूछता है छत्तीसगढ़, आगे बढ़ते हैं। <coughs> आंसर तो मैं इसका बता चुका था, आगे चलते हैं भाई। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, पंडित रविशंकर बांध किस बांध का दूसरा नाम है? अच्छा ठीक है, ये है आपके लिए आंसर इसका कौन सा, गंगरेल बांध। लेकिन गंगरेल बांध और रुद्री बांध में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था मुझे।
एक पिछला और वीडियो देखे थे और वो वीडियो तो कौन सा हमारा आधुनिक छत्तीसगढ़ का जो इतिहास था उसका दूसरा वीडियो। तो उसमें जो दूसरे वीडियो में <coughs> हमने गलती कर दिया था क्या कि मैं जब बोल रहा था, चूंकि हम लोग क्या करते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन सब क्लास एक शेड्यूल में पढ़ चलता रहता है जी, उसी में प्री हो जाता है, उसी में मेंस, उसी में Vyapam का क्लास। तो उसमें एक गलती हो गई थी मुझसे कि ये गंगरेल बांध को जब कंडेल नहर सत्याग्रह बता रहा था, कंडेल नहर सत्याग्रह, तो इसमें क्या होता है, जो कंडेल ग्राम पे क्या होता है, नहर से पानी चोरी का आरोप ग्रामवासियों के ऊपर क्या किया जाता है, लगा दिया जाता है। तो उसमें मैंने बोल दिया था वो बांध कौन सा था, गंगरेल बांध। वो गंगरेल बांध नहीं था भाई, वो क्या था आपके लिए, रुद्री बैराज। ये आपके लिए कब बना था, लगभग 1912 से लेकर 1915 तक ना। चूंकि ये केस कब का था, 1920 का, इसीलिए आपको याद रखना रुद्री बैराज। मैं चूंकि ऑफलाइन ऑनलाइन सबका <coughs> जो क्लास है वो पैरेलल चलते रहता है जी, आगे पीछे, तो ये चीज़ें मेरे से गलती हो गई थी, तो मैं उसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ। भाई मानव है, त्रुटियां हो सकती है, मैं आपको मिसगाइड नहीं करना चाहता किसी प्रकार का, इसीलिए आप उसको प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कर लो, इसलिए आपको बता रहा हूँ, क्लियर जी। लेकिन अभी चलते हैं हम लोग किसके लिए, पंडित रविशंकर बांध। किस बांध का दूसरा नाम है, गंगरेल बांध। आपको याद रखना ये जो गंगरेल बांध है ये आपके लिए महानदी पर है, ठीक है जी। जिला आपके लिए धमतरी, दोनों प्रश्न पूछता है भाई, किस जिले पे है, किस नदी पर है। आपको ये भी पूछेगा इसी में कि ये जो गंगरेल बांध है वो क्या बोल रहा हूँ, भारत का <coughs> पहला क्या आपके लिए कृत्रिम बीच है। अब ये क्या चीज होता है कृत्रिम बीच, आप समझिए। आप जैसे गए होगे गोवा, आप गए होगे मुंबई, तो वहाँ क्या रहता है, समुद्र रहता है। समुद्र के किनारे पे जो जगह रहता है, टूरिज्म प्लेस होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कृत्रिम, सॉरी उसी क्या बोलते हैं, बीच बोलते हैं। चूंकि जो छत्तीसगढ़ है एक भू आवेष्टित क्या है, राज्य। भू आवेष्टित राज्य क्या क्या होता है जी, मतलब मतलब उसमें कोई समुद्री सीमा नहीं होता, दूसरा उसका कोई भी आपके पड़ोसी जो देश होते हैं उसके साथ सीमा नहीं होता। तो ऐसा राज्य है हमारे लिए कौन सा, छत्तीसगढ़। अगर ऐसा राज्य छत्तीसगढ़ है तो भारत सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा एक चीज दे, देखा गया, फिर बाद में सोचा गया कि इसको <coughs> कृत्रिम बीच के रूप में क्या किया जा सकता है, विकसित किया जा सकता है। तो ये फैसला लिया गया और आपके लिए जो गंगरेल बांध है भारत का पहला कृत्रिम बीच के रूप में क्या किया गया, विकसित किया गया। आपको याद रखना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं भाई, छत्तीसगढ़ का गोवा।
ये हम लोग बोलते हैं, पेपर में कभी नहीं पूछेगा आपको छत्तीसगढ़ का गोवा किसको बोलते हैं। ये प्रश्न आपको पूछ सकता है कि भारत का पहला कृत्रिम बीच कहाँ विकसित किया गया है। आपको याद रखना गंगरेल डैम कौन से नदी पर, महानदी पर, कौन सा जिला, धमतरी। क्लियर जी। चलते हैं मॉडम सिल्ली के लिए। मॉडम सिल्ली आपसे यहाँ से प्रश्न बन सकता है भाई, तो चलते हैं मॉडम सिल्ली के लिए। ये जो मॉडम सिल्ली है एशिया का पहला साइफन बांध है। एशिया का पहला क्या है जी, साइफन बांध है। <coughs> दूसरा आपको याद रखना है ये मॉडम सिल्ली जो है महानदी की सहायक नदी है। जिला कौन सा है आपके लिए, धमतरी। इसका उद्गम कहाँ से होता है, गट्टा सिल्ली नाम का एक जगह है, गट्टा सिल्ली। आपको मैं पढ़ाया था जब छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास पढ़ाया था तो उसमें 1930 का गट्टा सिल्ली जंगल सत्याग्रह बताया था। तो ये गट्टा सिल्ली आपके लिए कहाँ पड़ता है, धमतरी पे। यहीं से आपके लिए एक नदी है, कौन सा, सिलियारी नदी। अच्छा, नदी का नाम नहीं बताया क्या जी मैं आपको, नदी का नाम है सिलियारी। ये जो सिलियारी नदी है इसी पर बांध बना हुआ है, कौन सा, मॉडम सिल्ली। ये किसकी सहायक नदी है, महानदी की सहायक नदी है। याद रखना एशिया का पहला साइफन बांध बनाया गया था इसी पे। अब इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया है। ये प्रश्न आपको पूछ सकता है कि इसका नाम परिवर्तित करके क्या किया गया। चूंकि आप देखे थे कंडेल नहर सत्याग्रह, यहाँ पे तीन जन आपके लिए नेतृत्व करता थे, कौन कौन, बाबू सुंदर नारायण, तो बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, सुंदरलाल शर्मा और नारायण दास मेघावाले या नारायण राव मेघावाले। तो हमको याद रखना है कौन, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव को। तो इनका नाम, सॉरी, इस जो मॉडम सिल्ली परियोजना है इसका नाम क्या कर दिया गया है, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव। ये प्रश्न आपको पूछ सकता है भाई, क्योंकि ये रिसेंट अभी पिछले साल ही हुआ है, एक साल नहीं हुआ है इसका नाम परिवर्तित हुए, इसलिए आपको ये प्रश्न पूछ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से इसको याद रखें। क्लियर जी। चलते हैं <coughs> दुधावा डैम के लिए। ये जो दुधावा डैम है ये आपके लिए कहाँ पड़ता है भाई, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दुधावा पड़ता है दूध नदी पर, दूध नदी पर निर्मित क्या है जी, बांध है ये, ठीक है। जिला आपको याद रखना है कांकेर। अब मान लो कोई व्यक्ति होगा कहाँ का, जो अभ्यर्थी होगा धमतरी का, और अगर धमतरी जिला कलेक्ट्रेट गया होगा तो आपको ये जो दुधावा नदी है उसके बारे में पूरा डिटेल आपको धमतरी कलेक्ट्रेट में दिखाएगा। कुछ लोग बोलेंगे कि सर ये जो दुधावा परियोजना है वो धमतरी से संबंधित है, क्योंकि वो पेपर में एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार आंसर ले चुका है किसको, कांकेर का। तो आपको याद रखना है भाई, दूध नदी पर निर्मित एक बांध है जिसे हम क्या बोलते हैं, दुधावा बांध। ये जिला कौन सा है आपके लिए, कांकेर। और ये जो आपके लिए दूध नदी है इसका उद्गम पूछता है आपको बार बार, तो आप इसका उद्गम याद रखेंगे मलाज कुंडम की पहाड़ी, मलाज कुंडम की पहाड़ी। अगर आप अंग्रेजी माध्यम वाले हैं, इंग्लिश मीडियम वाले हैं, तब इसी को बोल देता है मलाज कुडुम। तो बोले भाई मलाज कुडुम बोले, मलाज कुंडम बोले, आपको याद रखना है जिला कौन सा, कांकेर। आपको पहाड़ी याद रखना है मलाज कुंडम की पहाड़ी। उद्गम होता है किसका, दूध नदी का। और ये सहायक नदी है, <coughs> सहायक नदी है किसका, महानदी का। क्लियर जी। तो आपके लिए यहाँ से एक दो तीन प्रश्न बनते हैं भाई, कहाँ से, दुधावा से। आपको याद रखना खेरखेट्टा जलाशय, चूंकि एक जलाशय है, इसके बारे में एक बार पूछा है कि खेरखेट्टा जलाशय छत्तीसगढ़ के किस जिले में संबंधित है। ये है भाई आपके लिए पखांजूर एक तहसील, पखांजूर तहसील। ये पखांजूर तहसील आपको कहाँ पड़ता है, कांकेर में ही। तो आपको याद रखना है जिला कांकेर। प्रश्न में आपको ये पूछा था कि किस जिले से संबंधित है, तो आपको याद रखना खेरखेट्टा जलाशय जो है कांकेर जिला से संबंधित है। पखांजूर तहसील नहीं याद रखोगे चल जाएगा। आपको हमेशा पूछता है किसमें, जिला में। क्लियर जी। आगे अगले प्रश्न के लिए चले क्या, चलते हैं अगले प्रश्न के लिए। <coughs> चलते हैं अगले प्रश्न। छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में कौन सा बांध मिट्टी निर्मित है? आपको याद रखना ये जो खरखरा डैम है या खरखरा बांध है, ये है भाई राज्य का पहला और अभी तक एकमात्र क्या मिट्टी <coughs> निर्मित बांध। तो आपको याद रखना राज्य का एकमात्र मिट्टी निर्मित बांध है भाई। तो आपको याद रखना है किसको, खरखरा को। <coughs> नदी का नाम क्या है, खरखरा नदी, खरखरा नदी। इसका आपको अगर पूछेगा उद्गम, तो उद्गम है, आप अगर जाओगे डोंडी लोहारा, तो डोंडी लोहारा उच्च भूमि से इसका क्या होता है, उद्गम। नहीं पूछा है तो नहीं बता रहा हूँ फालतू। आप एक होता है जनरल नॉलेज और दूसरा होता है जबरन नॉलेज। जबरन नॉलेज मत कलेक्ट करें, मैं आपको बहुत सारे चीज़ों का डेट भी बता सकता हूँ। चूंकि वो पूछता ही नहीं तो आपको उसको ज्ञान को कलेक्ट करने का भी मतलब नहीं है। तो आपको याद रखना खरखरा नदी में एक डैम है, कौन सा, खरखरा डैम। आपको जिला पूछ सकता है तो आपको बताना है कौन सा, बालोद। <coughs> आपको अभी तक नहीं पूछा ये किसकी सहायक नदी है, तो आपको याद रखना है किसका, शिवनाथ की सहायक नदी है भाई।
तो अगर याद रख सके तो रखे, नहीं रख सके दिक्कत नहीं है कोई, लेकिन आपको जिला याद होना चाहिए बालोद। अच्छा, बालोद आया तो बालोद, अच्छा इसमें तांदुला मैं बता रहा हूँ आपको, बालोद से, बालोद से आपको प्रश्न पूछता है, ये जो तांदुला नदी है इसका उद्गम कहाँ से होता है जी? आपके लिए भानु प्रतापपुर कहाँ पड़ता है? भानु प्रतापपुर, भानु प्रतापपुर की पहाड़ी कांकेर से इसका उद्गम होता है। पूछा नहीं है आज तक पेपर में, लेकिन बता दे रहा हूँ आपको। पूछता क्या है इसमें कि इसमें एक डैम बना है तांदुला डैम, तो कौन से नदी पर? तांदुला नदी पर एक डैम बना है, नाम पे ही क्या, तांदुला डैम। आपको जिला पूछता है, ये बालोद जिला याद रखना है। <clears throat> आपको दूसरा प्रश्न इसी में पूछेगा कि ये जो तांदुला नदी है इसके किनारे पर कौन सा शहर स्थित है, तो आपको याद रखना बालोद शहर इसके किनारे स्थित है। अब आपको एक प्रश्न और बालोद से पूछता है, <clears throat> जैसे खारून नदी के किनारे पर रायपुर शहर बसता। अब इस रायपुर शहर में एक ठोक महादेव है, उस महादेव पूछते हैं कौन? हटकेश्वर महादेव। वैसे ही आपको पूछा जाता है ये जो बालोद शहर है, बालोद शहर में कौन से महादेव है, तो आपको याद रखना है कौन? कपिलेश्वर, कपिलेश्वर महादेव। पेपर में आपको ये पूछता है कि कपिलेश्वर महादेव किस जिले से संबंधित है, तो आपको याद रखना है बालोद जिला। पेपर में प्रश्न पूछा हुआ है भाई, तो ये प्रश्न पूछा है, ये प्रश्न पूछा है, ये भी प्रश्न आपको पूछा है, भानु प्रतापपुर अभी तक नहीं पूछा है। क्लियर? आगे चले क्या, ये दुधावा के बारे में अभी डिस्कस कर चुके थे क्या, चले पोलावरम। <clears throat> आपको मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूं, आपको पूछता है छत्तीसगढ़ कि ये जो पोलावरम है ये कहाँ है। अब आप ये पूछोगे कि सर आप पढ़ा रहे हो तो आपके लिए आप हमसे क्यों प्रश्न पूछते हो? भाई मैं पढ़ाने के लिए सब पढ़ा सकता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जब आप उसको सर्च करते हो ना तो उसके बारे में और बहुत सारा आपको ज्ञान मिलता है। तो आपको पहले ही पूछ, पूछ रहा हूँ कि किस राज्य में, दूसरा आपको ये पूछ रहा है कि इसका ये जो परियोजना है कहाँ कहाँ विवादित परियोजना है, तो ये प्रश्न भी आपको पूछता है। और तीसरा आपको पूछ रहा हूँ किस नदी पर है। आपको अगर भारत के भूगोल पे जाओगे तो भारत के भूगोल में ये तीनों के तीनों प्रश्न आपको पूछा हुआ है, इसलिए मैं आपको इसको ऑप्शन में डाला था पोलावरम को। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, अगला, अगला प्रश्न के लिए चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न में हमको पूछ रहा है क्या, निम्न में से कौन सी सिंचाई परियोजना महानदी पर निर्मित नहीं है। आपको बोल रहा है क्या, कलमा, ये तो बना है, दूसरा मिरौनी ये भी बना है, तीसरा आपको याद रखना साराडीह ये भी बना है, कोडार नहीं बना है। अब अगर आप इसका डायग्राम देखोगे, डायग्राम कैसे बनता है देखिए, ये आपके लिए हो गया सरगुजा। दूसरा आपको याद रखना है बिलासपुर, बिलासपुर के बाद ये आ गया फिर से दो जिला, ये देख, ठीक जी। देखिए इसको थोड़ा सा बताना पड़ेगा इसलिए बता रहा हूँ। देखिए ये है आपके लिए महानदी। महानदी का उद्गम कहाँ से होता है आप मेरे कमेंट करके बताइए, मैं बता चुका हूँ। सुक्तिमती पर्वत, ये कहाँ पड़ता है? सिहावा नगरी। सिहावा नगरी कहाँ पड़ता है? धमतरी में। यहाँ से एक नदी का उद्गम होता है, ये पहुँचा कहाँ? कांकेर। कांकेर के बाद थोड़ा सा कहाँ पहुँचा? बालोद। बालोद के बाद फिर कहाँ? धमतरी। अब ये धमतरी से आगे गया भाई, ठीक है, कहाँ पहुँचा? रायपुर। रायपुर के बाद ये कहाँ पहुँचा? राजिम। अब रायपुर जिला बोल रहा हूँ ना, रायपुर मत समझ लेना, ठीक है जी। उसके बाद कहाँ पहुँचा? <clears throat> रायपुर में चंपारण्य टीला जो पड़ता है वो रायपुर में पड़ता है भाई, ठीक है। राजिम पहुंचा कहाँ? गरियाबंद। सिरपुर, <coughs> सिरपुर मतलब महासमुंद। उसके बाद पहुंचा ये बलौदा बाजार। बलौदा बाजार में पलारी, पलारी के बाद वो पहुंचा कहाँ? जांजगीर चांपा। अब जांजगीर चांपा में आप देखोगे ये आपको पड़ेगा साराडीह, कहाँ पे? रायगढ़ में, ठीक है जी। इसी नदी पर आपको याद रखना एक दो तीन और चार, ये चार तो आपको शिवरी नारायण में क्या पड़ेगा? प्रोजेक्ट पड़ेगा। पहले का नाम है शिवरी नारायण। शिवरी नारायण में एक बांध बना है उसका नाम है शिवरी नारायण। दूसरा आपको पड़ता है यहीं पे कलमा, कलमा बैराज। उसके बाद आता है क्या? मिरौनी, मिरौनी बैराज। उसके बाद याद रखना है क्या? बसंतपुर। तो ये जो चार आपके लिए क्या पढ़ रहे हैं परियोजनाएं, चारों कहाँ? जांजगीर चांपा से संबंधित। ये चारों आपके लिए पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर बार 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 पूछता है कि बसंतपुर जो है, जो बैराज है, जो आपके लिए डैम है, किस नदी पर निर्मित है? महानदी पर। मिरौनी पूछता है, कलमा पूछता है, शिवनारायण पूछता है। ये चारों जो आपके लिए डैम बनता है ये पूछेगा किस जिले से संबंधित है, बताना है आपको जांजगीर चांपा। आपको याद रखना साराडीह, साराडीह आपके लिए कहाँ? रायगढ़ से संबंधित है। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या? आपको याद रखना कोडार, कोडार के लिए ही ये पूरा तामझाम हुआ है, तो आपको याद रखना कोडार। ये जो कोडार है ना, एक नदी है कोडार, कोडार, कोडार नदी पर ही आपके लिए एक डैम बना है जिसे क्या बोलते हैं? कोडार डैम। और ये जो कोडार डैम है इसको आपको याद रखना भाई, इसका नाम क्या है? इसका नाम है हमारे लिए कौन है? शहीद वीर नारायण। तो आपको याद रखना शहीद वीर नारायण सिंह इस डैम का नाम है। किसका? कोडार का। चूंकि <coughs> कोडार एक सहायक नदी है, किसका? महानदी का भाई। महानदी की सहायक नदी है कौन? कोडार। और कोडार में बनता है कोडार डैम, उसी कोडार डैम का नाम क्या है आपके लिए? शहीद वीर नारायण सिंह। तो ये क्या है? कोडार नदी पर बनता है। लेकिन ये कोडार नदी किसकी सहायक नदी है? महानदी का। <clears throat> कंफ्यूजन इसीलिए आपको ऐसे प्रश्न देता है थोड़े उलझाने के लिए, तो आपको चीजें पता होनी चाहिए तब आप अच्छे से बढ़ सकेंगे। क्लियर जी? आगे चले क्या? अगला प्रश्न। <clears throat> अच्छा, आंसर नहीं बताया था क्या? आंसर ये। अगला प्रश्न, अगले प्रश्न में हम चल रहे हैं, क्या बोल रहा है? राज्य का सबसे पुराना अभ्यारण्य कौन सा है? अच्छा, यहाँ से आपको चार प्रश्न आ रहे हैं, चार आपको ऑप्शन आ रहे हैं, कम से कम आठ से दस प्रश्न बनेंगे, आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले पूछ रहा है क्या, ऑप्शन देखिए क्या लिखा है, तमोर पिंगला। ये तमोर पिंगला जो है वो 608 किलोमीटर है, स्क्वायर किलोमीटर या वर्ग किलोमीटर। दूसरा आपको <coughs> आंसर है कौन? सीता नदी। ये जो सीता नदी है आपको चार अक्षर का दिख रहा है, तो आपको याद रखना है क्या, सीता नदी। सबको याद होता है कि 1970 के बाद ही आपके लिए अभ्यारण्य का स्थापना प्रारंभ हुआ छत्तीसगढ़ में, तो आपको ये चार वर्ड को याद रखना 1974, तो आपको याद रखना 1974 में सीता नदी का स्थापना किया गया पहले अभ्यारण्य के रूप में छत्तीसगढ़ का। तो ये कौन से जिला में है करके पूछता है, तो आपको याद रखना धमतरी। चूंकि धमतरी भी आपके लिए चार अक्षर में है, आपके लिए सीता नदी भी चार अक्षर पे है, आपको याद रखना 1974, ये भी आपके लिए चार है। क्लियर जी? तो आपको पूछेगा सबसे पुराना, आपको इसी पूछ सकता है सर्वप्राचीनतम, सबसे <coughs> पुराना, तो आपको दूसरा वर्ड पूछ सकता है सर्वप्राचीनतम। आपको जिला पूछेगा कौन सा, धमतरी। आपको याद रखना बादल खोल, बादल खोल को क्यों ऑप्शन में रखा है करके आपको याद रखना है भाई, बादल खोल है आपके लिए 105 स्क्वायर किलोमीटर। जिला आप मेरे कमेंट करके बताएंगे कि किस जिला में पड़ता है। क्लियर जी? आगे चलते हैं भोरमदेव। भोरमदेव का स्थापना किया गया 2001 में। क्लियर जी? <coughs> आपको चार प्रश्न यहाँ से बन रहे हैं, देखिए अब इसमें क्या क्या पूछेगा, आपको याद रखना है क्या, 608 किलोमीटर। इसका आपको सबसे पहले बता दे रहा हूं जिला, ये आपके लिए पड़ता है कहाँ पे है, सूरजपुर। क्लियर जी? आपको ये है भाई 608 किलोमीटर के हिसाब से छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य। तो आपको ये याद रखना है छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन है, तो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है कौन सा? तमोर पिंगला। आपको याद रखना है, जिला बार बार पूछता है आपके लिए कौन सा? सूरजपुर। आपके लिए अगर ये याद रख सके 608 स्क्वायर किलोमीटर, तो आपको याद रखना है 608 स्क्वायर किलोमीटर के हिसाब से तो तमोर पिंगला है वो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, चलते हैं बादलखोल। बादलखोल जो है 105 स्क्वायर किलोमीटर है और ये याद रखना है कौन से जिला पे है? जशपुर पे। आप देखिए ये हो गया आपके लिए सबसे बड़ा, ये हो गया सबसे छोटा। तो आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है, तो आपको बताना है छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभ्यारण्य या स्मॉलेस्ट। अगर सेंचुरी की बात कर रहा है तो आपके लिए स्मॉलेस्ट सेंचुरी कौन सा है? बादलखोल, 105 स्क्वायर किलोमीटर। आपको याद रखना भोरमदेव, भोरमदेव का सबसे पहले आपको जिला याद रखना है। तो भोरमदेव का जिला कौन सा भाई? भोरमदेव जो मंदिर है जिसे छत्तीसगढ़ का खजुराहो बोला जाता है, छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है भाई? आपको जिला पता है ना कौन सा? कबीरधाम। ये कबीरधाम जिले से संबंधित है कौन सा? भोरमदेव। इसका स्थापना हुआ था 2001 में। तो आपको यहाँ से प्रश्न पूछेगा राज्य का सबसे नया अभ्यारण्य कौन सा है, तो आपको याद रखना है राज्य का सबसे नया अभ्यारण्य कौन सा है? भोरमदेव। स्थापना कब हुआ था? 2001 में। इसी को आपको पूछ देगा राज्य निर्माण के पश्चात निर्मित एकमात्र अभ्यारण्य है भाई, ठीक है। राज्य का जब निर्माण हुआ आपके लिए 2000 में, तो 2000 के बाद एकमात्र अभ्यारण्य बना है कौन सा? भोरमदेव। तो आपको अगर इस फॉर्म में नहीं पूछेगा तो आपको इस फॉर्म में पूछ सकता है कि राज्य निर्माण के पश्चात निर्मित एकमात्र आपके लिए अभ्यारण्य कौन सा है, आपको बताना है कौन सा? भोरमदेव। चूंकि मैं आपको इसको भी ये कितना किलोमीटर है बता सकता हूँ, ये भी कितना किलोमीटर है बता सकता हूँ, लेकिन एक होता है जनरल नॉलेज और दूसरा होता है जबरन नॉलेज। मैं आपको जबरन नॉलेज नहीं दूंगा भाई, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ आपको। यहाँ से चार, पहले तो ये चारों <coughs> इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ये चारों जिला इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपके लिए चार फैक्ट इंपॉर्टेंट है। तो लगभग आपको 12 प्रश्न बनेगा केवल एक क्वेश्चन से, आपको चार विकल्प से। क्लियर जी? तो आप ऐसे धीरे धीरे पढ़ते रहे और धीरे धीरे बढ़ते रहे। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला हमारे लिए सवाल है, अगला जो प्रश्न है उसके ऊपर चर्चा करते हैं। छत्तीसगढ़ का कौन सा अभ्यारण्य भारत सरकार के द्वारा स्थापित जैव मंडलीय संरक्षण क्षेत्रों में से एक है। ये है हमारे लिए कौन सा? अचानक। आपको याद रखना अचानक एक ही ठोक है भाई, तो अचानक हो गया करके और मर गए करके, तो आपको याद रखना अचानक मार, इसी को बोल देते हैं अचानक मार अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व एरिया, एक ही चीज है भाई। क्लियर जी? तो आपको याद रखना बायोस्फीयर रिजर्व एरिया। क्लियर? आपको याद रखना है ये कब स्थापित हुआ, 2005 में। क्लियर जी? अभी अचानक मार पड़ता कहाँ है ये पूछेगा तो आप बताओगे कौन सा जिला, मुंगेली। तो आपको याद रखना है मुंगेली जिला। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, आपको एक प्रश्न और पूछ सकता है इसी में अचानक मार <coughs> कि अगर ये अचानक मार बना है और बायोस्फीयर रिजर्व एरिया बना है, या इसी को बोल सकते हैं क्या, जैव संरक्षित जो क्षेत्र के रूप में घोषित हुआ, कब हुआ, 2005 में। कौन से जिले से संबंधित है, मुंगेली। आपको इसी में एक चीज और पूछेगा, अगर भारत में <clears throat> नंबर हो, अगर 15 ठो है, 16 ठो है, 17 ठो है, 18 ठो है, 20 ठो है, आपको ये मेरे कमेंट करके बताना है कि भारत में टोटल कितना बायोस्फीयर रिजर्व एरिया घोषित किया गया है, तो उसमें इसका क्रम पूछेगा कितने नंबर में बना है, तो आपको याद रखना है कितना, 14वां नंबर में या फोर्टीन्थ नंबर में बना है कौन आपके लिए, अचानक मार पूरे देश का। तो क्या है, देश का फोर्टीन आपके लिए क्या है जी, बायोस्फीयर रिजर्व एरिया या जैव संरक्षित क्षेत्र है। आपको याद रखना है कौन, अचानक मार। आपको याद रखना है बारनवापारा। बारनवापारा में ना बहुत कंफ्यूजन है। आप अगर <clears throat> लोकल पब्लिशर्स का बुक लोगे, कुछ भी आए बाएं छापे हैं अपने मन से, हाँ, उनको ये नहीं देखना है कि आंसर क्या लेता है। तो आपको ना मैं इसको पिन करके कमेंट करके बताऊंगा। आप मेरे को ये बताएं कि ये बलौदा बाजार में है कि महासमुंद में। बम कंफ्यूजन होता है ना। अब इसका कारण भी बता रहा हूं क्यों होता है। एक आपके लिए जगह है कौन सा, बार, और दूसरा जगह है नवापारा। एक ठो जो हिस्सा है वो बलौदा बाजार का है और दूसरा जो हिस्सा है वो किसका है, महासमुंद का है। लेकिन भाई आप जब भी कभी किसी चीज का नामकरण होता है तो आप क्या होगे, रेशियो में चलोगे। देखिए <coughs> ये एक जगह का हिस्सा है 20% और दूसरा जगह का हिस्सा 80%। तो भाई जो 80% वाला होगा उसी का नाम होगा ना। अब आप लोग पढ़ते हो ऐसे छोटे मोटे बुक से, अब वो आंसर लेगा कुछ अलग टाइप का और वो पेपर उसको आंसर में लेता नहीं है। तो आप अगर आपके पास कौन सा बुक है, मैं ये भी तो देखना चाहता हूँ कि आप कौन से बुक से पढ़ते हो। उसके बाद आप किसी भी चीज़ को उरहा दुरहा मारोगे और उसके बाद निपट जाओगे।
इसीलिए बोलते हैं कभी कभी आदमी वीरता दिखाते दिखाते वीर गति को प्राप्त हो जाता है, ऐसे बोला जाता है ना, तो वैसे ने मत हो भाई, इसलिए हम इसको आपके लिए छोड़ रहे हैं। क्लियर? आप मेरे को बताइएगा, मैं आपको कमेंट करके बताऊंगा और उस कमेंट को भी पिन करके सबसे टॉप में रखूंगा। क्लियर जी? लेकिन मैं सबका कमेंट चेक करता हूं भाई, तो आप कमेंट करके आप मेरे को बताएं। उसके बाद चलते हैं गोमाडा। अब हम हिंदी माध्यम वालों के साथ एक बहुत बड़ा अत्याचार हो जाता है, क्या जो पेपर होता है वो चुपचाप बोल देते हैं। सबसे ज़्यादा आप देखोगे, चाहे यूपीएससी का पेपर हो, चाहे वो cgpsc का पेपर हो, चाहे छत्तीसगढ़ Vyapam का पेपर हो, <clears throat> मैक्सिमम जो लोग मिलेंगे 70-80% हिंदी माध्यम वाले मिलेंगे। अब होता इसमें क्या है, आप पेपर जब दोगे या उसमें किसी प्रकार का कोई प्रिंट मिस्टेक होगा तो सोझे सोझे बोल देते हैं कि भैया अंग्रेजी में जो लिखा है उसी को अंतिम और सर्वमान्य समझा जाएगा। ठीक है, तो ये जो गोमर्डा है ना, आप दो तीन रूपों में देखते हो, इसी को गोमर्डा भी बोलता है, गोमर्डा, और इसी को कई जगह गोमर्दा भी लिख देता है, क्योंकि वो इंग्लिश में एक ही लिखता है, जब उसका क्या होता है हिंदी रूपांतरण होता है तो कभी ये गोमर्डा गोमर्दा के रूप में दिखता है, कभी गोमर्डा के रूप में दिखता है, और ऐसे कभी गोमर्डा के रूप में दिखता है। हमारे साथ अत्याचार त्रासदी हो रहा है। क्लियर जी? आपको चले क्या आगे, भाई हम लोग भारत में रहते हैं, अंग्रेजी भाषी भारत में। क्लियर? आगे चले क्या, आपको याद रखना है गोमर्डा कहाँ पड़ता है, तो आपको याद रखना है ये अभी वर्तमान आपके लिए क्या है, रायगढ़, उसी रायगढ़ में आता है। कौन सा? गोमर्डा। <coughs> लेकिन अगर रायगढ़ से अलग हुआ क्या आपके लिए, सारंगढ़, तो सारंगढ़ में चले जाएगा। लेकिन अभी आपके पास जिलों की संख्या कितनी है, 28। जिस दिन ये क्या हो जाएगा, 28 से 33 हो जाएगा, उस दिन से इसका आंसर बदल जाएगा और रायगढ़ से कहाँ कहलाएगा फिर सारंगढ़। लेकिन अभी आपको आंसर क्या लेना है, रायगढ़, इसीलिए मैं सारंगढ़ को व्हाइट बोर्ड में लिख ही नहीं रहा हूँ। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, हमको चलना है सेमरसोत। तो आपको ना कंफ्यूजन होता है, देखिए आपको कुछ चीज़ें मैं यहीं पे ड्रॉ करके बता देता हूँ। ऊपर से आपको लिए बना रहा हूँ क्या, ये सरगुजा। देखिए आप इसमें क्या क्या चीज पढ़ ली हो। सबसे पहले अभी क्या पढ़े, बादल खोल। तो बादल खोल सबसे लास्ट में, कि बादल ऊपर में आता है तो सबसे पहले राइट साइड में लिख दिया। यहाँ आता है गुरु घासीदास नेशनल पार्क, ये हो गया गुरु घासीदास नेशनल पार्क। यहाँ हम पढ़े थे रामगढ़ की पहाड़ी, रामगढ़ की पहाड़ी मतलब यहाँ किसी प्रकार का कोई भी क्या नहीं आएगा आपके लिए, ना अभ्यारण्य आएगा ना ही आपके लिए नेशनल पार्क आएगा। क्लियर जी? अब बच गए ये दो जगह, एक ठोक नाम है आपके लिए कौन सा, सेमरसोत, मतलब ये आपके लिए जिला कौन सा है, सूरजपुर। ये आपके लिए जगह है कौन सा, बलरामपुर।
जो कंफ्यूजन होता है मैं उसी को बता रहा हूँ। दस लेखक पढ़ा चुका हूँ मैं, कम से कम पिछले तीन साल से पढ़ा चुका हूँ, तो मैं कम से कम पच्चीस बैच पढ़ाया हूँ और बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसी में कि सर किस में कौन सा आता है करके। तो आपको देखिए भाई, ये लिखा है सूरजपुर और दूसरा लिखा है कि आपके लिए बलरामपुर। तो ये आपके लिए क्या पड़ता है जी, एस से चालू होता है ना, तो इसके अपोजिट में एस आएगा। तो आपको याद रखना कि आपके लिए क्या लिखा है, सेमरसोत। तो ये जो सेमरसोत है वो कहाँ से संबंधित है, बलरामपुर से। और आपको याद रखना तमोर पिंगला, ये तमोर पिंगला कहाँ से संबंधित मिलेगा आपको, सूरजपुर से। तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए ट्रिक बता दे रहा हूँ भाई, ठीक है। एस में एस वाला नहीं आता, तो सेमरसोत यहाँ, तमोर पिंगला यहाँ। दूसरी बात <coughs> आप एक ट्रिक और इस्तेमाल कर सकते हो, जो तमोर पिंगला है वो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य था। आपको याद रखना गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। तो आपको याद रखना है जो दोनों बड़े बड़े वाले हैं, एक छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कोरिया में पड़ता है, इसी के जस्ट बाद पड़ेगा तमोर पिंगला, वो रहेगा छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा आपके लिए अभ्यारण्य। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, तो आपके लिए यहाँ अचानक मार हो गया था। आगे बढ़े क्या, तो ये सेमरसोत कहाँ से संबंधित है आपके लिए, बलरामपुर। क्लियर जी, जिला पूछता है सबका। अभी तक आप ये सोच रहे होगे कि सर आप स्थापना वर्ष नहीं बता रहे हो, आप एरिया नहीं बता रहे हो, उसका क्षेत्रफल नहीं बता रहे हो। भैया जिसका पूछता है उसको मैं बताया हूँ। स्थापना वर्ष आज तक सीता नदी के छोड़ किसी का नहीं पूछा है आज तक, तो वो भोरमदेव का नहीं पूछा है कब स्थापना हुआ था ये। तो भाई ऐसे नहीं पढ़े, आपको जितना जरूरी है उतना पढ़े। क्लियर, आगे बढ़े क्या, आगे चलते हैं अगले प्रश्न के लिए। <coughs> अगला प्रश्न क्या लिखा है, एशिया का पहला जैव संरक्षित क्षेत्र होने का गौरव किस राष्ट्रीय उद्यान को प्राप्त है। ये पहले से बता रहा हूँ, कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, आपको इसमें विवाद का स्थिति बनता है, इसीलिए जानबूझ के डाला हूँ। क्लियर, देखते हैं क्या लिखा है आपके लिए। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। ये है क्या चीज समझिए। सबसे पहले तो अब आपको मैं स्थापना वर्ष बता रहा हूँ, क्योंकि छत्तीसगढ़ में अगर नेशनल पार्क पूछेगा, ये राष्ट्रीय उद्यान लिखा है ना, राष्ट्रीय उद्यान मतलब बोल रहा है वो क्या, नेशनल पार्क। अगर वो इस नेशनल पार्क पूछता है तब वो पूछेगा छत्तीसगढ़ में कितने नेशनल पार्क हैं। पहले तो आपको नंबर याद होने चाहिए, तीन नेशनल पार्क हैं। क्लियर जी, उसके बाद क्या क्या है देखिए, अब इसका स्थापना वर्ष मैं बताता हूँ, किस किस जिले में ये भी बताता हूँ। गुरु घासीदास नेशनल पार्क 1981, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान 1982, आपको याद रखना इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान 1983। आप किसी के गुर्दा, फेफड़ा, किडनी सब में अगर दर्द होगा कि सर ये इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, इसका जो आपका स्थापना वर्ष है वो 1983 नहीं है अपितु 1978। मेरे को पता है जी, लेकिन ये ट्रिक है इसलिए ऐसा लिखा हूँ। तो आपको याद रखना है क्या, सबसे पहले 1981। <coughs> आप इमेजिन करिए, आपको सिर्फ 1983 कपिल देव को याद रखना है कि भाई कपिल देव पहली बार वर्ल्ड कप कब जीता था, तो आपको याद रखना है कब, 1983। 1983 में एक पंचवर्षीय योजना आपको घटा देना है, क्या करना है, माइनस फाइव, आपको क्या आ जाएगा 1978। 1978 में इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान आया, इसका स्थापना हुआ। ये है भाई छत्तीसगढ़ का पहला राष्ट्रीय उद्यान, या इसे बोल सकता हूँ नेशनल पार्क। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है आपके लिए, इंद्रावती, और ये कब बना था आपके लिए, 1978। क्लियर जी। इसी में आपके लिए 5 साल बाद आया था क्या, पहला टाइगर प्रोजेक्ट। तो आपको ये भी पूछा जाता है कि राज्य का पहला टाइगर प्रोजेक्ट कहाँ आया। अभी आपके पास टाइगर प्रोजेक्ट या बाघ परियोजना की संख्या कितनी है आपके पास, 3। चौथा एक प्रस्तावित है, उसके ऊपर भी चर्चा कर दूंगा, टेंशन वाली बात नहीं। अभी हमारे पास टोटल कितने बाघ परियोजना है या प्रोजेक्ट टाइगर है, 3 है। तो उसमें भी पहला टाइगर प्रोजेक्ट कहाँ पे आया था, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान पे। आपको एक प्रश्न और पूछता है इसी इंद्रावती नेशनल पार्क से कि राज्य का एकमात्र, एकमात्र नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान जहाँ पे क्या चल रहा है जी, टाइगर प्रोजेक्ट। आपके पास दो ठो और टाइगर प्रोजेक्ट है, लेकिन वो जो दोनों टाइगर प्रोजेक्ट है वो आपके लिए सेंचुरीज में होते हैं, मतलब अभ्यारण्य में संचालित है, लेकिन ये एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है जहां पर टाइगर प्रोजेक्ट क्या है, संचालित है। क्लियर जी, अभी तक। लेकिन चौथा एक प्रस्तावित है, उस पर चर्चा करूंगा, फिर एक क्लॉज यहाँ जोड़ूंगा। क्लियर, आगे चले क्या, चलते हैं कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। <coughs> इसमें ये जो दो वर्ड लिखा है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर पूछेगा इसका कितना किलोमीटर क्षेत्रफल है तो ये दो से याद रखना भाई, कितना, 200 स्क्वायर किलोमीटर इसका क्या है, क्षेत्रफल है। तो आपको इसका क्षेत्रफल याद रखना। अगर ये 200 स्क्वायर किलोमीटर है तो क्षेत्रफल के अनुसार से छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा नेशनल पार्क है या राष्ट्रीय उद्यान है? पेपर में ये पूछता है राज्य का सबसे छोटा नेशनल पार्क कौन है? आपको याद रखना 200 स्क्वायर किलोमीटर के हिसाब से 1982 में स्थापना वर्ष के हिसाब से कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। क्लियर जी? आपको याद रखना क्या, गुरु घासीदास नेशनल पार्क। आप, आप ये समझिए, यहाँ पहुंचे आप दो बजे, ठीक है, कितने बजे पहुंचे? दो बजे। और यहाँ से ये कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, अच्छा आपको एक चीज नहीं बताया क्या कि ये कहाँ कहाँ पड़ता है? ये है आपके लिए कहाँ पे? बस्तर पे। आपको याद रखना है कौन? इंद्रावती। ये आपको कहाँ पड़ता है? बीजापुर पे। तो आपको याद रखना है बीजापुर जिला। अब आपको याद रखना है कौन? गुरु घासीदास। ये गुरु घासीदास के बारे में अभी चर्चा किए थे क्या? ये कहाँ पड़ता है आपको? कोरिया जिला में। और थोड़ा सा इसका एक्सपांशन आपको सूरजपुर में भी दिखाई देता है, लेकिन हमारे लिए जेन्युइन आंसर कौन सा है? कोरिया जिला। तो आपको याद रखना है कोरिया। अब आप समझिए यहाँ पहुंचे कितने बजे? दो बजे। आपको इकचालीस मिनट और लग गया। कहाँ पहुंचते पहुंचते? गुरु घासीदास में। तो इकचालीस मिनट को लिख दूं क्या? अब इसी इकचालीस को उल्टा कर देना तो आपके लिए क्या आ जाएगा? ठीक है जी, बारह बजेगा उसको क्या बोल सकता हूँ? चौदह बजे बोलाऊंगा। तो चौदह बज के इकचालीस मिनट ये याद रख लेना, या चौदह सौ इकचालीस किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर है आपके लिए कौन सा? गुरु घासीदास नेशनल पार्क। ये है छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नेशनल पार्क। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा नेशनल पार्क चौदह सौ इकचालीस स्क्वायर किलोमीटर के हिसाब से कौन सा है? गुरु घासीदास। जिला है आपके लिए कौन सा? कोरिया। अब आपको <coughs> याद रखना है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। ये जो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है यही गुरु घासीदास का पुराना नाम है भाई। तो आपको अगर पूछा जाएगा संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान किस राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम है, आपको बताना है क्या? गुरु घासीदास। अब हम लोग हमारे प्रश्न के लिए चलते हैं। एशिया का पहला जैव संरक्षित क्षेत्र होने का गौरव की राष्ट्र, किस राष्ट्रीय उद्यान को प्राप्त है? अब आपको मैं थोड़ा चीजें बता रहा हूँ, बहुत लॉजिकल सुनना। एक होता है भाई घोषणा और दूसरा होता है बनना। जैसे आप बोल दिए कि मैं इस साल CGPSC निकालूंगा, इस साल डिप्टी कलेक्टर बनूंगा, उसको बोलते हैं घोषणा। जिस दिन आप प्री आपका पेपर क्लियर होगा उसके बाद मेंस दोगे, मेंस के बाद इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद जब आपका किसमें फाइनल लिस्ट में नाम आएगा और जब ज्वाइनिंग करोगे तब माना जाएगा कि हाँ आप बने थे, मतलब आपको वहाँ तक नाम दिखना चाहिए। तो ये जो आपके लिए कौन सा है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान है ना, ये 1982 में बना जरूर, और तीन साल बाद मतलब 1982 से 85 तक तीन साल लगा इसको एशिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व एरिया जो अभी अचानक मार आपके पास है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग एशिया का पहला आपके लिए क्या बायोस्फीयर रिजर्व एरिया या जैव संरक्षित क्षेत्र के रूप में घोषित हुआ था। क्या हुआ था? घोषणा, घोषणा हुआ था, ये बना नहीं है भाई। आप कांगेर घाटी आपके लिए राष्ट्रीय उद्यान गए होंगे, मैं भी बस्तर गया हूँ, कहीं पे नहीं लिखा है कि एशिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व एरिया है। लेकिन हमारे साथ एक घटना हुआ था, कब? पीएससी 2020 में। पीएससी 2020 इस आंसर को उलट दिया और ये बोलता है कि आपके लिए जो बस्तर का कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान है उसको लिया गया था क्या, एशिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व एरिया वो मानता है, वो छत्तीसगढ़ पीएससी मानता है भाई। इसीलिए ऐसे आपको डाउट्स हो सकते हैं, बता दिए। अगर आपको ऐसे प्रश्न पेपर में दिखेंगे तो आप मारेंगे आंसर क्या, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। लेकिन अगर आपको पूछेगा राज्य का एकमात्र, <clears throat> क्या बोला, राज्य का एकमात्र आपके लिए बायोस्फीयर रिजर्व एरिया किस जिले से संबंधित है, बताएंगे मुंगेली। आपके लिए अभ्यारण्य कौन सा है, अचानक मार। क्लियर जी। बाकी आप अपने विवेक का प्रयोग करें, ऐसे प्रश्न में आप फंस सकते हो, इसलिए मैंने आपको इसको ऑप्शन में डाला था। अगर आपको पूछा जाएगा कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान को एशिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व एरिया कब घोषित किया गया था, 1985 में। 1982 में नहीं था भाई, 1982 में इसका स्थापना हुआ, तीन साल लगा था। तो आप आंसर लेंगे 1985 और 1982 रहेगा तो 1982 को आपको नहीं लेना है, हम पहले से बता दे रहे हैं, बाकी आप अपने विवेक का प्रयोग करें। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या लिख रहा है, कुटरू गेम सेंचुरी किस जिले में स्थित है? पेपर में बहुत बार पूछा जाता है भाई, आपको याद रखना है बीजापुर। आप बीजापुर में अभी बताए थे क्या, इंद्रावती <coughs> नेशनल पार्क। तो इंद्रावती नेशनल पार्क के अंदर ना आपको एक गांव दिखेगा गढ़ बेगला, या कई बुक इसी को लिख देता है गढ़ बंगाल। तो ये जो गढ़ बेगला या गढ़ बंगाल है ना, ये आपके लिए इंद्रावती नेशनल पार्क है। कितना इंद्रावती नेशनल पार्क आपके लिए बारह सौ अंठावन स्क्वायर किलोमीटर। तो ये बारह सौ अंठावन स्क्वायर किलोमीटर है, उसी के अंदर आपके लिए एक जगह कौन पड़ता है, गढ़ बेगला या गढ़ बंगाल। तो उसी वो आपके लिए जिला कौन सा पड़ता है, बीजापुर। तो आपको आंसर लेना है कौन सा, बीजापुर। ये आप दोनों रूप में हम देख सकते हो, कुछ बुक इसको गढ़ बेगला लिखता है, कुछ बुक आपको गढ़ बंगाल लिखता है, लेकिन है कहाँ पे, इंद्रावती नेशनल पार्क पे। इंद्रावती नेशनल पार्क कहाँ पे आपके लिए, बीजापुर में। तो आपके लिए ऑप्शन कौन सा होगा, बीजापुर। क्लियर जी। यहां तक आपको ऐसे प्रश्न पूछता है भाई। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना, छत्तीसगढ़ वन संसाधन के दृष्टिकोण से देश में किस क्रम पर है, ये प्रश्न बहुत बार पूछता है, ये आपको याद रख लेना। तीन <clears throat> आपको प्रश्न किस किस रूप में पूछेगा ये देखो, आपको पूछेगा वन संसाधन में, वन संसाधन मतलब सीधा सीधा बोल रहा है फॉरेस्ट में कितने नंबर पे है, तीसरे नंबर। इसी को बोलेगा वो वन क्षेत्रफल में, वन क्षेत्रफल में छत्तीसगढ़ पूरे भारत में कितने नंबर में है, तीसरे नंबर। वो पूछेगा वन आवरण, तो वन आवरण में भी कितने नंबर में हम लोग, तीसरे नंबर में। अभी आया था I S F R report 2021, sorry 2021 Indian for sorry Indian state forest report. तो इंडियन स्टेट <coughs> फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 ये हर दो साल में आता है, तो इसके हिसाब से आपके लिए क्या होता है भाई, अभी एक नया सूचकांक आया है कार्बन स्टॉक। ये पेपर में अभी तक तो नहीं पूछा है, लेकिन पूछ सकता है कि कार्बन स्टॉक के मामले में जो छत्तीसगढ़ है देश में कितने नंबर में, आपको याद रखना है तीन। आपको अगर ये पूछेगा, अभी हम थोड़ी देर पहले किसमें चर्चा किए थे, इंद्रावती, तो आपके लिए क्या है, इंद्रावती <coughs> प्रोजेक्ट टाइगर है या टाइगर प्रोजेक्ट है। ये टोटल कितने एरिया में फैला है भाई, सत्ताईस सौ निन्यानवे, लगभग अट्ठाईस सौ स्क्वायर किलोमीटर पे क्या है ये विस्तृत है। तो इसके हिसाब से तो इंद्रावती आपके लिए नेशनल पार्क में जो प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है ये देश का तीसरा बड़ा प्रोजेक्ट टाइगर है भाई। ये प्रश्न अभी तक पूछा नहीं है क्योंकि ये नवीनतम रिपोर्ट है, अभी लेटेस्ट आया है दिसंबर में, तो छह महीना हुआ ये रिपोर्ट को आए, तो आपको ये पूछ सकता है। ये कार्बन स्टॉक वाला भी कोई बुक नहीं लिखा होगा क्योंकि अभी छह महीना पहले आया है। इंद्रावती जो प्रोजेक्ट टाइगर है सत्ताईस सौ निन्यानवे किलोमीटर है, लगभग अट्ठाईस सौ स्क्वायर किलोमीटर है, तो ये देश का तीसरा सबसे बड़ा क्या है, प्रोजेक्ट टाइगर है। ये पेपर प्रश्न पूछ सकता है। आप चाहे CGPSC की तैयारी करो, छत्तीसगढ़ Vyapam का तैयारी करो, अभी आप पढ़ रहे हो क्या एसआई, तो एसआई में पूछ सकता है भाई, तो आपको इसको बहुत ध्यान से देखना है, चाहे पूछे वन संसाधन, वन क्षेत्रफल, वन आवरण। अब आपको एक चीज I S F R report का और बता देता हूं जो आपको पेपर के लिए हो सकता है, आप एसआई में ना पूछे लेकिन आपको पूछ सकता है I S F R 2021, इसमें क्या है, एक होता है recorded forest area, recorded forest area, इसमें हम लोग कितने नंबर है, इसमें है छत्तीसगढ़ चौथे नंबर पे भाई। तो आपको ये पूछ सकता है recorded forest area ISFR Indian state forest report 2021 के अनुसार से छत्तीसगढ़ का क्रम कितना है, चौथा नंबर में है। बाकी वो आपको वर्ड बस देख लेना, आर F A recorded forest area पूछेगा, उसके छोड़ कुछ भी पूछे आपको सीधा याद रखना तीन, तीन ही आंसर आता है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, आपको इतनी सारी चीजें बता दिया हूं मैं फॉरेस्ट के बारे में, इससे बाहर आपको नहीं पूछ सकता। क्लियर जी? आगे चले क्या, <coughs> देखते हैं। अब आपको पूछ रहा है राज्य में साल वन कितने प्रतिशत हिस्से में विस्तृत है। ये तीनों डेटा है और तीनों चारों डेटा किसी न किसी चीज को बता रहे हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, यहाँ से आपको पेपर में आते हैं प्रश्न। सबसे पहले लिखा है क्या, 43.52% ये है हमारे लिए किसका, मिश्रित वन का। उसके बाद याद रखना 40.56 ये है आपके लिए कौन सा, साल वन। उसके बाद <coughs> आता है क्या 9.52% ये होता है आपके लिए सागौन वन। ठीक है जी, ये डायरेक्ट इंडिविजुअल पूछ देगा कि छत्तीसगढ़ में मिश्रित वनों का प्रतिशत बताइए, ये है करके आपको। लेकिन पेपर में पूछा क्या है, साल वन, तो साल वन है हमारे पास कितना, 45.56 है। ये 56 आपको पेपर में नहीं देगा, लगभग करके देता है, तो 40%, 41%, तो आपको आंसर लेना है कितना भाई, 40%। आपको याद रखना है सागौन वन, सागौन वन कितना है, लगभग 9.5% है। आपको याद रखना 44.21%, ये है छत्तीसगढ़ का वन क्षेत्रफल। अब इसको बता रहा हूं ये है क्या चीज, इसके ऊपर थोड़ा डिस्कस करना बहुत जरूरी है। छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल, टोटल एरिया की बात कर रहे हैं, हमारा टोटल एरिया कितना है 135 और आपके लिए क्या 192 स्क्वायर किलोमीटर, इसका लगभग 59772, ये जो इतना स्क्वायर किलोमीटर है। ठीक है जी, तो आपको याद रखना 59772 स्क्वायर किलोमीटर है, ये आपके लिए टोटल कितना होता है 44.21%। तो छत्तीसगढ़ में जितना आपके पास जमीन है भाई, उस जमीन के लगभग 44.21% जो हिस्सा है 59772 स्क्वायर किलोमीटर, ये है आपके लिए वन संसाधन या वन क्षेत्रफल। क्लियर जी? और इसके हिसाब से ही हम पूरे देश में कितने नंबर पे हैं, तीसरे नंबर पे। अब आपको एक इसी में एक नया चीज बता रहा हूं, आप अगर आप बुक पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि सर वो तो चौथे नंबर पे हैं, मैं भी पहले पढ़ाता था चौथे नंबर में, लेकिन पिछले दो साल में जितना आपके लिए पेपर कंडक्ट हुआ है वो सब में तीन चार बार आंसर लिया है कितने नंबर को। ये पहले 44.21% को हम लोग खुद फो-, फोर्थ नंबर पढ़ाते थे, लेकिन अब वो आंसर जब थर्ड नंबर में लेता है तो आपको पढ़ना पड़ेगा भाई देश में कितने नंबर पे हम लोग, तीसरे नंबर में। छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल का लगभग 44.21।
परसेंट जो हिस्सा है उसके हिसाब से अगर रैंकिंग होगा तो देश में हम लोग तीसरे नंबर पे हैं। क्लियर जी? तो आपको याद रखना देश में तीसरे नंबर में वन संसाधन, वन क्षेत्रफल, वन आवरण, कार्बन स्टॉक। और अगर बात करें वो <coughs> इंद्रावती आपके लिए जो नेशनल पार्क में जो आपको प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है उसके हिसाब से भी। क्लियर जी? आपको इस टाइप के प्रश्न पूछ सकता है। आपको पूछेगा जो साल वन है, यहाँ से आपको एक प्रश्न पूछता है साल वनों का द्वीप किसको बोलते हैं? आप कमेंट करके बताएं <coughs> किसको बोलते हैं भाई? बस्तर को। आपको बस्तर में और पूछेगा जनजातियों, जनजातियों की भूमि किसको बोलते हैं? आपको याद रखना है किसको? बस्तर को। आपको एक प्रश्न और पूछता है कि पूरे राज्य में <coughs> ये जो आपके लिए सागौन वन होता है कहाँ होता है? आप अबूझमाड़ की पहाड़ी पढ़े हो क्या? वहीं आपको पड़ता है खुरसेल घाटी। ये खुरसेल घाटी आपको कहाँ पड़ता है? नारायणपुर में भाई। तो आपको याद रखना नारायणपुर, नारायणपुर में जो खुरसेल घाटी मिलता है वहां पे मिलता है छत्तीसगढ़ के बेस्ट क्वालिटी, क्या बोला मैं आपको? बेस्ट क्वालिटी, या फिर बोल सकते हैं सर्व गुण संपन्न या फिर सबसे बेहतर गुणवत्ता वाले अगर आपके लिए क्या सागौन वन मिलते हैं छत्तीसगढ़ के किस जिले से मिलते हैं? आपको याद रखना है जिला नारायणपुर, घाटी का नाम याद रखना है खुरसेल घाटी। पूछा हुआ प्रश्न है इसलिए बता रहा हूँ। क्लियर जी? तो मैंने कोशिश किया था या एक कोशिश किया है कि जितने चीज़ों को एक वीडियो में डाल सकूं पूरा डाला हूं। आपके लिए फॉरेस्ट में इससे बाहर नहीं पढ़ना पड़ेगा भाई, मैं इतना कोशिश कर दिया हूं। क्लियर जी? तो आपको लास्ट में जाते जाते एक ही चीज़ कहूँगा कि निरंतर पढ़ते रहिए, निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।